नमस्कार, SADHNA NEWS के खास कार्यक्रम क्रॉस फायर में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करेंगे भारतीय जनता महिला मोर्चा की प्रदेश अध्यक्ष लता वानखेड़े जी से। चुनाव की तैयारियाँ लगभग शुरू हो चुकी हैं। महिला मोर्चे की अगर हम बात करें तो कितने प्रभावी ढंग से आप जिलों में अपनी टीम से काम ले पा रही हैं या उसकी क्या तैयारियाँ हैं?
चुनावी रणनीति हमारी बन चुकी है। हम पूर्ण रूप से चुनावी समर के लिए तैयार हैं और इस बार चुनाव में महिला मोर्चा की निर्णायक भूमिका होगी। हमने बूथ स्तर तक बहनों को खड़ा किया हुआ है। हमारे अभी पूरा प्रदेश में 48 जिलों में हमने सम्मेलन किए हैं जो भव्य स्तर पे हुए हैं। अभी हमारे मंडलन मंडलों के सम्मेलन कर रहे हो रहे हैं और इसके अलावा कल हमारा एक प्रशिक्षण वर्ग हुआ एक दिवसीय, जिसमें हमारी बूथ स्तर तक जाने वाली बहनों को हमने प्रशिक्षण दिया है कि किस तरह से हमें चुनाव में काम करना है।
आमतौर पर ये माना जाता है महिला मोर्चा यानी किसी भी संगठन का बस तिलक और थाली सजाने तक का कार्यक्रम आपका रहता है। टीका किया, जो भी आपके कहा जाए पार्टी में पुरुष वर्ग हैं उनको आपने टीका किया, यहाँ तक भूमिका रहती है। जो एक सक्रिय भागीदारी की बात है वो नज़र नहीं आती।
नहीं, भारतीय जनता पार्टी महिला मोर्चा टीका तो करता ही है महिला हमारा, क्योंकि दायित्व है, हमारे कोई मेहमान आता है तो उसको हम तिलक करते हैं। साथ साथ हमारे यहाँ पे भारतीय जनता पार्टी में हम लोगों को जो सम्मान मिलता है, हम लोगों की जो सहभागिता बढ़ी है वो एक अभूतपूर्व है। अभी हमारे यहाँ हर जगह भारतीय जनता पार्टी में भी हमको 33% आरक्षण दिया गया है, जिससे महिलाओं की भूमिका बढ़ी है और महिलाओं में एक बहुत महिलाएँ उभर के आई हैं, उठ के आई हैं, उनमें साहस आया है और वो पूर्ण रूप से सक्रिय हुई हैं हर क्षेत्र हो और हर क्षेत्र में महिलाओं को शामिल किया गया है, महिलाओं की भागीदारी है।
कहा यह भी जाता है कि जो महिलाएँ हैं उनसे काम तो ले लिया जाता है, परंतु जब टिकट वितरण की बात आती है तो उनको सबसे पीछे रखा जाता है।
मैं तो ऐसा नहीं सोचती हूँ, क्योंकि हम भारतीय जनता पार्टी ही ऐसी पार्टी है जिन्होंने सबसे ज़्यादा पिछले बार भी महिलाओं को टिकट दिए थे और इस बार भी हमको पूर्ण आशा है कि जो बहनें हमारी, वैसे तो हमारी बहुत सारी बहनें टिकट की मांग कर रही हैं और मांगना उनका हक भी बनता है, लेकिन हमारे यहाँ जब ऐसा फैसला हो जाए, हमारे यहाँ अध्यक्षीय फैसला नहीं होता, एक समिति तय करती है और समिति तय करेगी उस, वो उसको वो ज़रूर बहन चुनाव लड़ेगी और हम लोग को पूरा विश्वास है कि इस बार हमारी ज़्यादा से ज़्यादा बहनें चुनाव मैदान में आएँगी।
सबसे ज़्यादा महिला नेत्रियाँ आपके यहाँ हैं, चाहे सुषमा जी की बात कर लें या उमा जी की बात कर लें, प्रदेश अगर नेतृत्व की हम बात करें तो प्रदेश में जो कहा जाए महिलाओं की संख्या उस नेतृत्व की तुलना में थोड़ा कम है।
प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की यदि आप बात कर रहे हैं तो 33 प्रतिशत बहनें हमारी पदाधिकारी हैं अभी। बहुत सारी बहनें हमारी भाजपा में पदाधिकारी हैं, मोर्चों में भी, विभिन्न मोर्चों में भी इस बार बहनों को शामिल किया गया है। और फिर महिला मोर्चा तो है ही अपने आप में एक बहुत सशक्त मोर्चा अभी उभर के आया है। अभी पिछले दिनों आपने हमारा सम्मेलन भी देखा होगा, इतना विशाल हमने सम्मेलन किया। उसके बाद अभी महाकुंभ में भी बहनों की अच्छी खासी संख्या रही है। यह इस बात का प्रमाण है कि महिलाओं की जो भूमिका है वो बहुत सशक्त रूप में उभर कर सामने आई है।
महिला मोर्चा आपका और कांग्रेस का महिला मोर्चा, उसमें क्या अंतर आप पाती हैं बेसिक?
देखिए, वो अपने विचारधारा को लेकर काम करती हैं और भारतीय जनता पार्टी एक ऐसी पार्टी है कि हमारी एक विचारधारा सुनिश्चित है। हम सिद्धांतों को लेकर काम करते हैं, हम निष्ठाओं को लेकर काम करते हैं। हालाँकि वो भी महिलाएँ हैं, मैं किसी महिला का महिला से तुलनात्मक अध्ययन नहीं करना चाहती, लेकिन उनके संगठन की जो आ, सूत्र हैं वो उनको लेकर काम करते हैं और हमारे संगठन की जो सूत्र है उसको लेकर हम काम करते हैं। मैं इतना ज़रूर कहूँगी कि भारतीय जनता पार्टी में किसी महिला का शोषण नहीं होता है, महिलाएँ काम करती हैं, उनको बाकायदा सम्मान मिलता है, उनको यथावत स्थान मिलता है।
कांग्रेस में शोषण होता है महिलाओं का।
नहीं, मैं ऐसा नहीं बोल रही, मैं अपनी बात करती हूँ, मैं किसी की बात नहीं कर रही, मैं केवल अपनी बात करती हूँ कि मैं अभी 18 साल से भारतीय जनता पार्टी का काम कर रही हूँ और मैंने हमेशा अपने आप को बहुत सुरक्षित पाया है और कभी मुझे ऐसा नहीं लगा कि मेरी कहीं कोई अवहेलना हो रही है या मेरे साथ कुछ ऐसा मुझे नीचे ले जाने की कोशिश हो रही है। बहुत सम्मान है क्योंकि हम सब मिलजुल के एक सामूहिक रूप में टीम भावना से काम करते हैं।
अगर आप प्रदेश की बात करें, प्रदेश सरकार की आप ऐसी कौन सी उपलब्धियाँ गिनाना चाहेंगी जिनके बल पे आप कहेंगी कि महिलाओं के लिए बहुत काम हुआ है?
बहुत उपलब्धियाँ हैं, सिर्फ महिलाओं को ही दिया है। इतना ज़्यादा महिलाओं के लिए योजनाएँ बनाई हैं और उनको सार्थकता सार्थकता भी प्रदान हुई है। सदियों से पुरुष प्रधान समाज ने नारी जाति को या तो देवी का दर्जा दिया था या दासी का दर्जा दिया था, किंतु समकक्षता का दर्जा कभी नहीं दिया था। लेकिन हमारे प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री माननीय शिवराज सिंह चौहान जी ने स्थानीय निकायों और ग्राम पंचायतों में 50 प्रतिशत आरक्षण देकर एक इतिहास रचा है। आज 50 प्रतिशत बहनें सुशासन में अपनी भागीदारी कर रही हैं, निर्णय की प्रक्रिया में भागीदार बनी हैं और बहुत अच्छे से सुशासन की इकाइयों को संचालित कर रही है। क्योंकि मैं स्वयं चौथी बार एक ग्राम पंचायत का प्रतिनिधित्व कर रही हूँ, मैं सरपंच हूँ।
महिलाएँ जब आपके यहाँ जिनको बनाया जा रहा है वो परिवार तक सीमित हैं, उनके पति जो हैं वो काम कर रहे हैं। जो एक भावना है कि नहीं महिलाएँ आगे आकर काम करें, प्रशासन पर उनकी जो पकड़ होनी चाहिए वो नज़र नहीं आती।
देखिए, किसी भी चीज़ की जब शुरुआत होती है तो थोड़े से फिर बदल थोड़ा सा उतार चढ़ाव होता है, लेकिन चूँकि शुरुआत हो गई है, एक शंखनाद हो गया है और महिलाओं ने निकलना शुरू किया है, अभी उनका घूंघट घूंघट से उनका सिर तक पल्लू आया है। वो बाकायदा अपनी मर्यादा में कम से कम वो मीटिंग में आती हैं, बैठती हैं और धीरे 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 वो निर्णय में भी शामिल हो रही हैं। और मुझे लगता है अगले पाँच वर्ष बाद महिलाएँ इतनी सशक्त होकर आएँगी कि वो खुद पूरे निर्णय, पूरे फैसले और पूरा संचालन वे खुद करेंगी।
इस बार कितने टिकट मांगने जा रही हैं आप?
ज़्यादा से ज़्यादा।
कोई संख्या?
संख्या प्रतिशत निर्धारित नहीं है, लेकिन हम ज़्यादा से ज़्यादा हमारी बहनें, चूँकि जैसे मुझे, मेरे पास अभी जो डेटे आए हैं बहनों के, तो इतनी उत्साह है बहनों में और वाकई मेरी ऐसी बहनें मैंने देखा, मैंने खुद प्रदेश का, पूरे प्रदेश का मैंने दौरा किया है, पचास जिलों का मैं दौरा कर चुकी हूँ और मुझे ऐसी हर जगह ऐसी बहनें दिखती हैं कि वो वाकई विनिंग कैंडिडेट हो सकती हैं और फिर उसके बाद तो बहुत कुछ देखा जाता है, फिर ये चयन समिति उसका निर्णय करती है, लेकिन हमको पूरा विश्वास है कि इस बार हमारी पार्टी ज़्यादा से ज़्यादा महिलाओं को नवाजेगी।
बीजेपी इस बार जो टिकट बांटेगी वो सिर्फ इसमें एक ही जिसका कहा जाए मापदंड होगा, जीत।
सरकार बनाने के लिए जीत तो जरूरी है और हमें सरकार बनाना ही है और हमारी सरकार बनेगी।
दागियों के बारे में आपका क्या विचार है? कई जो पार्टियाँ हैं वो दागियों को बहुत महत्व देती हैं इस जीत के चक्कर में। तमाम तरीके के जो आपराधिक छवि वाले लोग हैं उनको प्रश्रय दिया जाता है सिर्फ इसलिए कि वो जीत का मादा रखते हैं।
इसका फैसला तो चुनाव समिति करेगी। चुनाव समिति जिस स्तर पे भी सोचती है उनका जो निर्णय होता है वो।
पार्टी ने अभी कहा है कि हम दागी लोगों से बचेंगे और ऐसी स्वच्छ छवि वालों को टिकट देंगे जिनकी जनता में अच्छी इमेज हो।
बिल्कुल हम पार्टी के इस फैसले से सहमत हैं कि अच्छे और बेदाग छवि वालों को ही टिकट देना चाहिए ताकि समाज को वो एक दिशा दे सकें और मध्य प्रदेश के विकास का हो सके।
मध्य प्रदेश में आप विकास की बात करते हैं, बीजेपी ने इन दस सालों में क्या किया है?
भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने मध्य प्रदेश में विकास की इबारत लिखी है। विकास बोलता है, विकास दिखता है और विकास महसूस होता है और वो हो रहा है। मैं तो गांव से बिलोंग करती हूँ, रूरल एरिया में आज आप जाके देखिए, पंच परमेश्वर योजना के तहत एक एक गांव में, गलियों में बड़ी बड़ी अच्छी अच्छी सड़कें बनी हुई हैं, गांव में नल जल योजनाओं का हुई हैं, ग्रामीण आवास आवास बने हैं ग्रामीणों के लिए, मुख्यमंत्री मजदूर सुरक्षा योजना के माध्यम से मजदूरों का जीवन स्तर उठा है और लड़कियों के लिए बालिका शिक्षा प्रोत्साहन जैसी योजना देकर शिक्षा के क्षेत्र में भी एक क्रांतिकारी पहल भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने की है, जो विकास का बहुत बड़ा प्रमाण है।
कांग्रेस कहती है कि विकास कुछ नहीं हुआ, सिर्फ घोषणाएं हैं।
कांग्रेस को शायद नहीं दिखता है, लेकिन आम नागरिक जो विकास को महसूस कर रहा है, वो विकास देख रहा है और उसने उसको उन योजनाओं का लाभ जिन्होंने लिया है, वे आप, हम जब ज़मीन पे जाकर लोगों से बात करते हैं तब उस बात का हमें प्रमाण मिलता है कि हमने क्या किया है। कांग्रेस के केवल बोलने मात्र से हम इस बात को नहीं मान सकते कि विकास नहीं है, वो तो हमारा विपक्षी दल है, उसका काम ही है बोलना।
कहा यह भी जा रहा है कि आपकी तरफ से कि महिलाओं के लिए बहुत काम हुए हैं, ऐसे कौन-कौन से काम हुए हैं जिनको आप इस चुनाव में गिनाने वाली हैं?
बिल्कुल हुए। महिलाओं के लिए तो सबसे पहले जननी सुरक्षा योजना, जननी सुरक्षा एक्सप्रेस के माध्यम से सीधा सीधा मातृ मृत्यु दर में कमी आई है, ये बहुत बड़ी उपलब्धि है।
हम्म।
दूसरा, हमारी बेटियां जिनको समाज एक अभिशाप समझता था, उसको माननीय मुख्यमंत्री जी शिवराज सिंह चौहान जी ने लाडली लक्ष्मी योजना देकर उसको वरदान बना दिया। दूसरा, मुख्यमंत्री कन्यादान योजना के माध्यम से दो लाख पच्चीस हजार बेटियों के हाथ पीले हुए हैं, जिससे परिवार का जो एक बहुत बड़ा, जिसको परिवार जिसके कारण कर्ज में आ जाता था, उस उस समस्या को माननीय मुख्यमंत्री जी और मध्य प्रदेश की सरकार ने उसका समाधान किया है। बेटियों की इतनी धूमधाम से शादियां की हैं। और बालिका शिक्षा प्रोत्साहन योजना, गांव की बेटी योजना और 50% आरक्षण के माध्यम से जो हमारी भागीदारी सुनिश्चित हुई है। आज मध्य प्रदेश में तीन लाख स्व सहायता समूह चल रहे हैं, जिनके माध्यम से तीस लाख बहनें स्वरोजगार से जुड़ी हैं, उनके अपने छोटे-छोटे उद्योग धंधे चल रहे हैं, वो काम में लगी हैं, मध्याह्न भोजन का काम कर रही हैं। इस तरह महिलाओं का आर्थिक, राजनीतिक और सामाजिक तीनों तरह का सशक्तिकरण भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया है।
कांग्रेस का ये कहना है कि जितनी भी योजनाएं हैं वो केंद्र की हैं और बीजेपी ने अपना नाम रख लिया।
ऐसा नहीं है। भारतीय जनता पार्टी की मध्य प्रदेश की सरकार ने जो योजनाएं बनाई हैं, अब लाडली लक्ष्मी योजना, लाडली लक्ष्मी योजना ऐसे बहुत सारे प्रदेश हैं जिन्होंने इस योजना को उन्होंने भी लागू किया है हमारे यहाँ से प्रेरणा लेकर। मुख्यमंत्री कन्यादान योजना हमारे मध्य प्रदेश सरकार की योजना है, जननी सुरक्षा एक्सप्रेस ये मध्य प्रदेश सरकार की योजना है, मजदूर सुरक्षा योजना के अंतर्गत इतनी उस जब जिनके कार्ड होते हैं उनको इतनी सारी योजनाओं का लाभ मिलता है। मृत्यु होने पर उनको अंत्येष्टि के लिए पैसा मिलता है, उसके बाद उनको और भी राशि दी जाती है, पच्चीस हजार रुपये की राशि दी जाती है परिवार को सहायता के रूप में। उसके बाद डिलीवरी होने पर महिला को छह हजार रुपये दिए जाते हैं और उसके पति को पंद्रह दिन का अवकाश दिया जाता है अपने पत्नी की सेवा करने के लिए। ये एक बहुत ही अभिनव योजना है और इस, इस योजना ने महिलाओं का बहुत सम्मान बढ़ाया है। महिलाओं को इस बात का एहसास होता है कि वाकई सरकार को हमारी कितनी चिंता है, क्योंकि हम तो महिलाएं हैं, हम तो, हमारा तो काम ही है, हम तो पूरे परिवार की की मदद करते हैं, पूरे परिवार की सेवा करते हैं। लेकिन जब महिला का जो प्रसव वाला वक्त होता है, जब उसकी प्रसव होता है और उसके बाद उसे जब सुरक्षा की और सेवा की आवश्यकता होती है तो उसके लिए उसके पति को बिना काम पर जाए पंद्रह दिन की मजदूरी सरकार देती है। यह मध्य प्रदेश की सरकार का एक बहुत ही संवेदनशील फैसला है। इसका महिला मोर्चा मध्य प्रदेश स्वागत करती है।
केंद्र की क्या खामियाँ हैं जिनको आप गिनाने वाले हैं इस बार?
इतनी खामियाँ हैं कि यदि मैं उनकी खामियाँ गिनाऊँगी तो हमारा स्टूडियो में हम ज़्यादा बातें, दूसरी बात ही नहीं कर पाएँगे, दिन भर वो खामियाँ ही खामियाँ गिनाएँगे, क्योंकि इतने वर्ष हो गए, आज़ादी के लगभग पचपन वर्ष, साठ वर्ष, हमने तो छह वर्ष हमारी सरकार रही, आज़ादी के पचपन वर्ष कांग्रेस की सरकार ने इस देश में राज किया है। आप खुद ही देख रहे हैं क्या किया है। अभी तो इतना ज़्यादा करप्शन, महँगाई, भ्रष्टाचार और घोटालों की जो सीरीज़ आप देखते हैं, इससे आम जनता को बहुत कष्ट है। महँगाई से का पूरा मार गृहिणियों पर पड़ता है, गृहिणियों का परिवार चलाना मुश्किल होगा हो गया है। महँगाई से उनकी कमर टूट गई है, सिलेंडर इतना महँगा, खाद्य सामग्रियाँ इतनी महँगी, महिलाओं का बजट गड़बड़ा गया है, महिलाएँ घर चलाने में अपने आप को असक्षम महसूस कर रही हैं। इतनी सारी खामियाँ इस सरकार की हैं। गरीब और गरीब होता जा रहा है, अमीर और अमीर होता जा रहा है। दो तरह का देश देश दो टुकड़ों में बढ़ गया है और हम धीरे-धीरे आर्थिक गुलामी की तरह बढ़, बढ़ रहे हैं। पूंजीवादी ताकतें धीरे-धीरे हमारे अर्थतंत्र पर कब्जा कर रही हैं और यह अर्थतंत्र की जो गड़बड़ी है, ये पूरी अर्थव्यवस्थाएं जो गड़बड़ा गई हैं, इसका पूरा श्रेय मैं कांग्रेस की सरकार को देना चाहती हूँ और यह चेतावनी है भविष्य में दिख रही आर्थिक गुलामी।
एक तरफ तो राहुल गांधी कह रहे हैं कि जो दागी जो लोग हैं, विधायक या सांसद हैं, उनको बचाने के लिए जो ऑर्डिनेंस लाए गए हैं वो ठीक नहीं है और उसको फाड़ कर फेंक देना चाहिए। दूसरी तरफ उन्हीं की ही माँ और कांग्रेस अध्यक्षा वो ये कह रही हैं कि नहीं, हम पीएम के साथ हैं। इस पर आपके मुख्यमंत्री जी ने आलोचना की है और ये कहा है कि साहब ये ठीक नहीं है।
मैं अपने मुख्यमंत्री के बात से सहमत हूँ, क्योंकि वो लोग सारे उनकी जो पद्धतियाँ हैं और उनकी जो विचारधारा है वो हमसे कहीं से कहीं तक मेल नहीं खाती। वो लोग पल में कुछ कहते हैं, पल में इस तरफ हो जाते हैं, पल में उस तरफ हो जाते हैं। उनकी बात का कोई आधार नहीं है।
मोदी जी को लेकर क्या राय है आपकी?
मोदी जी एक वरिष्ठ और सर्वमान्य नेता हैं हमारे पार्टी के, और अभी हमने उनको जब प्रधानमंत्री पद के लिए घोषित कर दिया है हमारी पार्टी में ने, तो उससे कार्यकर्ताओं में एक अलग उत्साह का वातावरण बना है। उसका जीता जागता प्रमाण आपने अभी हमारे इतने बड़े विशाल महाकुंभ में सबने देखा है और उनके आने से पार्टी को बहुत लाभ है। और हमारे दोनों नेता, हमारे सर्वमान्य जननेता माननीय शिवराज सिंह चौहान जी और माननीय मोदी जी, से हम सभी को बहुत आशाएँ हैं। माननीय शिवराज सिंह चौहान जी के नेतृत्व में हम तीसरी बार लगातार ऐतिहासिक जीत हासिल करने जा रहे हैं, तीसरी बार सरकार बनाने जा रहे हैं और माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में हम देश में, हिंदुस्तान में अपनी सरकार बनाएँगे।
कहा यह भी जा रहा है कि नरेंद्र मोदी और आडवाणी दो ग्रुप अलग अलग हैं, इनमें आपस में मतभेद भी है बहुत।
आडवाणी जी हमारे बहुत वरिष्ठ नेता हैं, वो तो हमारी पार्टी की रीढ़ है, वो हमारे नींव हैं और उनसे, उनको ऐसा हम लोग से किसी से कोई दिक्कत नहीं है। हम, ये तो हमारा परिवार है। जब परिवार बहुत बड़ा होता है तो परिवार में आपस में कहीं थोड़े बहुत मतभेद हो जाते हैं, लेकिन वो मतभेद ऐसे नहीं है कि वो कोई बाहर है या कुछ है। और हम सब एक हैं और हम सबने एक होकर अपने देश के प्रधानमंत्री तय किया है।
बीजेपी प्रदेश में जो कैंपेन चला रही है उसके उलट कांग्रेस परिवर्तन यात्राएँ चला रही है और उसका कहना यह है कि साहब जो असफलताएँ हैं सरकार की उनको हम सामने रख रहे हैं और अब जनता चेंज चाहती है।
क्या सफलताएँ हैं वो बताएँ ना, काय का परिवर्तन करना चाहते हैं?
वाकई
लाडली लक्ष्मी योजना इतनी अच्छी योजना चली, उसमें परिवर्तन करना चाहते हैं। महिलाओं को 50 प्रतिशत आरक्षण दिया, उसका परिवर्तन करना चाहते हैं। गांव-गांव में मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री पेयजल सुरक्षा योजना चलाई, जिससे हर घर को पानी मिल रहा है। 24 घंटे बिजली देने की जो योजना है, जहां दो घंटे भी बिजली नहीं मिलती थी, वहां आज हम 24 घंटे बिजली दे रहे हैं, उसका परिवर्तन करना चाहते हैं। क्या परिवर्तन करना चाहते हैं? और फिर से देश को उसी दस साल पहले जो हमारा देश गड्ढों में परिवर्तित हो चुका था, उसमें परिवर्तन, क्या परिवर्तन करना चाहते हैं? ये तो पूर्वाग्रह से ग्रसित होकर कांग्रेस इस तरह की बातें करते हैं, क्योंकि उनके पास मुद्दे नहीं हैं, उनके पास बोलने के लिए कुछ बचा नहीं है, इसलिए वो इस तरह के अनर्गल बातें करते हैं।
कांतिलाल भूरिया जी को एक आदिवासी नेता होने के नाते प्रोजेक्ट किया गया था और अब सिंधिया जी को लाया गया है, इसको आप कैसे देखती हैं?
ये उनकी अपनी पार्टी का निर्णय है, उनको जिसमें लग रहा हो कि नहीं हमको इससे, क्योंकि कांग्रेस पार्टी तो बहुत अवसरवादी पार्टी है, वो देख रहे होंगे कि उन्हें किस चीज़ से लाभ हो रहा है, किसको प्रोजेक्ट करने से उनकी तरफ ज़्यादा, क्योंकि उनका नेतृत्व दृढ़ नेतृत्व तो नहीं है, उनके फैसले तो रोज़ ही बदलते हैं, इसलिए मैं इस बात, इस विषय में ज़्यादा नहीं जाना चाहूँगी, ये उनका अपना फैसला है।
कांग्रेस ये भी कह रही है कि मध्य प्रदेश सरकार का अगर हम ग्राफ देखें तो पिछले पाँच साल और उसके बाद के पाँच साल, यानी कुल ये जो दस साल का टेन्योर है, इसमें बहुत कुछ अच्छा नहीं हुआ है। जो जो घोषणाएँ की गई थी उनमें से आधे से ज़्यादा अधूरी पड़ी हुई हैं।
हमारे आ, सरकार ने जो घोषणाएं की थी, हमारा जो घोषणा पत्र था, उस पर हम शत प्रतिशत सफल उतरे हैं। योजनाओं का क्रियान्वयन में देर लग सकती है, लेकिन योजनाओं का क्रियान्वयन प्रारंभ हो गया है। हमने रोडें बनाना शुरू कर दिया है। हमने पचासी हज़ार किलोमीटर की सड़कें बनाई हैं और भी सड़कों का जाल अभी बिछता जा रहा है। हमने पूरे मध्य प्रदेश में आ, मुझे तो सबसे बड़ी उपलब्धि ये लगती है कि गांव-गांव में हमने पेयजल योजना शुरू करवा दी है। अब हमारी बहनों को जो गुंडियाँ ले लेके इतनी दूर दूर से पानी भरने जाती थी, उस कष्ट से निजात मिली है। 24 घंटे की अटल ज्योति योजना जो सबसे हमारी अभिनव योजना सिद्ध हुई है। इस तरह की कई योजनाएं माननीय मुख्यमंत्री जी ने नगरीय क्षेत्रों में मुख्यमंत्री अधोसंरचना विकास के कार्य हो रहे हैं, जिसमें एक करोड़ से लेके पाँच करोड़ तक मुख्यमंत्री जी ने उस क्षेत्र की समस्याओं को हल करने के लिए दिया है। हमने हर अधोसंरचनात्मक विकास तो हमने किया ही है, साथ में जन कल्याणकारी योजनाओं के माध्यम से एक एक वर्ग को छूने का प्रयास किया है। हर वर्ग के लिए काम किया है इस सरकार ने, हर वर्ग को छुआ है बिना विभेद के।
अल्पसंख्यकों के प्रति कुछ रुझान ज़्यादा बढ़ा है क्या बीजेपी का?
बीजेपी का भी बढ़ा है और अल्पसंख्यकों का भी रुझान बढ़ा है। अभी आपने देखा होगा पिछले दिनों मैंने 500 बहनों को सदस्यता, उन्होंने स्वविवेक से आके सदस्यता ग्रहण की और मैं जब भी बहनों से बात करती हूँ तो उन्होंने कहा कि हमने ऐसा कहीं देख, बिना किसी भेदभाव के हर वर्ग को जो भी योजनाएं बनी उसमें कहीं ये नहीं देखा जा रहा कि कोई कौन किस कास्ट का है, कौन कांग्रेसी है, कौन समाजवादी है, कौन बहुजन समाज पार्टी है, हर किसी को योजनाओं का लाभ मिल रहा है। और मुख्यमंत्री कन्यादान योजना में जो बालिकाओं के निकाह हुए हैं वो भी बहुत धूमधाम से और बहुत अच्छे तरीके से हुए हैं। इससे और भी महिलाओं के प्रति जो इतनी सारी जन कल्याणकारी योजना है, इससे और भारतीय जनता पार्टी की रीति नीति से प्रभावित होकर अल्पसंख्यक वर्ग हमसे बहुत भारी तादाद में जुड़ रहा
कहा यह भी जाता है कि बीजेपी हो या आपका मोर्चा हो, ये सभी संघ के निर्देश पर काम करते हैं।
है। संघ तो हमारी माँ है, हम सभी संघ से ही आए हैं। उसके बाद हमारा जनसंघ का रूप लिया, जनसंघ के बाद हम भारतीय जनता पार्टी बने हैं। तो इस तरह जो हमारी जड़ है हम उसको कैसे समाप्त कर सकते हैं? आखिर हमारे संस्कार तो वहीं से हैं।
पर दिग्विजय सिंह आरोप लगाते रहते हैं, चाहे जब तब के साथ संघ जो है वो देश में दरार डाल रहा है, इस तरीके के आरोप, आतंकवाद फैला रहा है, बम बना रहा है।
ये आरोप बिल्कुल निराधार हैं, निरर्थक हैं। और जैसा कि मैंने पहले भी कहा है कि विरोधियों को कुछ ना कुछ बोलने के लिए चाहिए होता है, इसलिए वो अपने शगुफे रचते रहते हैं और आरोप लगाते रहते हैं।
अगर दिग्विजय सिंह दोबारा आ जाएं मध्य प्रदेश में, अगर चुनाव प्रचार संभाल लें, तो आपको क्या लगता है कि उनके आने से कांग्रेस को फायदा होगा या बीजेपी को?
<laughs> आपने देखा ही है आज से दस साल पहले जो मध्य प्रदेश की जो हालत करने का, मध्य प्रदेश को जो बीमारू राज्य बनाने का पूरा श्रेय यदि किसी को जाता है तो मिस्टर बंटाधार दिग्विजय सिंह जी को जाता है। और अभी भी वो इस तरीके की बातें करते हैं, लगता है कि उनका पता नहीं क्या मानसिक संतुलन ठीक है कि नहीं, कुछ भी अनर्गल बयानबाजी करना। तो ये तो कांग्रेस ही तय करेगी कि कांग्रेस उनको अपना नेता बनाती है या किसी और को बनाती है। इसके ये भारतीय जनता पार्टी तय नहीं करेगी।
परिवारवाद पार्टियों में बहुत चल रहा है, आप क्या मानती हैं, ये परिवारवाद ठीक है?
मान लीजिए कोई मिनिस्टर है और उसका यदि कोई बेटा है तो वो उसके परिवार का व्यक्ति उसको शुरू से, वो बचपन से अपने घर में देखता है, पार्टी का माहौल देखता है, राजनीति क्या होती है इस चीज़ को वो बहुत अच्छे से समझता है। और यदि वो इसमें आता है, अपने पिता की में हाथ बटाता है और यदि वो आता है तो मैं इसको बुरा नहीं समझती। लेकिन हाँ, यदि मैं इसको भी अब अच्छा नहीं समझती कि एक ही परिवार के सारे के सारे लोग राजनीति में आ जाएं और बड़े पदों पे काबिज हो जाएं। इस तरह की परंपरा भारतीय जनता पार्टी में नहीं है। हम वंशवाद को बिल्कुल भी, हम वंशवाद के विरोधी हैं। लेकिन यदि हमारी कोई सक्षम व्यक्ति अपने दम पे कोई आता, मान लो कोई नेता का बेटा है और वो अपने दम पे यदि पार्टी में आया है, उसने खुद अपना एक अलग मुकाम बनाया, उसने अपनी एक अलग पहचान बनाई है और उस पहचान के आधार पर यदि वो किसी पद पे आता है तो इस चीज़ को मैं बुरा नहीं मानती।
आपको क्या लगता है देश इस समय किस स्थिति में है?
देश इस समय असुरक्षा, अस्थिरता के माहौल से गुजर रहा है। देश को एक अच्छे सशक्त नेतृत्व की आवश्यकता है, जो आने वाले अभी मिशन 2014 में भारतीय जनता पार्टी ही देश को एक सशक्त और मजबूत नेतृत्व दे सकता है, जो इस देश को नई दिशा और दशा देगा।
कांग्रेस की बात कर लें तो वहाँ महिलाओं को अब काफ़ी प्रमुखता से बड़े बड़े पद दिए जा रहे हैं। आपको लगता है कि अब वो बीजेपी से कहीं आगे होते जा रहे हैं?
भारतीय जनता पार्टी में जो महिला नेतृत्व है वह है, वो विदुषी नेतृत्व है, बहुत सक्षम नेतृत्व, शिक्षित नेतृत्व है। और एक ऐसा नेतृत्व, मैं तो हमारी जो विपक्ष के नेता है माननीय सुषमा स्वराज जी, उन पर नाज करती हूँ, उन पर गर्व करती हूँ, जिन्होंने नारी नारियों के अस्तित्व को एक दृढ़ता प्रदान की। उनको देख के हम सभी महिलाओं को एक सीख मिलती है, एक ऊर्जा मिलती है कि हमारी बहन आधी आबादी का जो नेतृत्व करती हैं वो पूरे देश का नेतृत्व कर रही हैं। और उन्होंने जब विपक्ष में जब वो बोलती हैं तो हम महिलाओं को नाज होता है अपनी शक्ति पर, हमें लगता है कि नहीं हमारा, हम ये सब कुछ कर सकते हैं।
तो ये थी लता वानखेड़े जी। क्रॉस फायर में अगली बार किसी नई शख्सियत के साथ हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए। नमस्कार।